विनय जी, ये पूरा मामला क्या आपको दिखा? क्या इसमें संदेह नहीं लगता कि दरअसल लेफ्टिनेंट गवर्नर कुछ करना चाहते हैं? क्योंकि आम आदमी पार्टी के मेरे कुछ लोगों से बातचीत थी, उनका यह कहना यह है कि ऐसा लगता है कि सबसे पहले नॉमिनेटेड मेंबर्स को को शपथ दिलाने के बाद हो सकता है मेयर के चुनाव में इनको वोटिंग राइट्स भी स्पीकर दिला दे, और अगर ऐसा होता है तो हम लोग उसके बाद कोर्ट जाएंगे तो छह साल लग जाएंगे, आठ साल लग जाएंगे, दस साल लग जाएंगे, तब तक सब निपट जाएगा।
आशु, उसमें से बहुत सारी बातें जिसमें कुछ बातें मनोज जी ने जिक्र किया है, बहुत अहम है वो बातें, और मैं अपने उन दर्शकों के लिए जो दिल्ली में नहीं रहते हैं या उसको नहीं समझते हैं उनके लिए दो चार बातें और ऐड करूंगा उनकी बातों में। सबसे अहम बात यह है कि ये सारी लड़ाई प्रत्यक्ष रूप से इस पोस्ट के लिए हो रही है जो सांकेतिक है। आ, मेयर का पोस्ट दिल्ली में सांकेतिक पोस्ट है, उसके पास कोई एग्जीक्यूटिव पावर नहीं होती है, केवल उनका अधिकार क्षेत्र इतना है कि वो MCD की मीटिंग को समन कर सकते हैं और किसी भी फाइल को बुलाकर देख सकते हैं। लेकिन एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी मेयर की दिल्ली में जीरो होती है, जीरो। मैं दावे के साथ कह सकता हूं दिल्ली के रहने वाले नब्बे प्रतिशत लोगों को मेयर का नाम तक नहीं पता होगा पिछले कई सालों में। एक भी आदमी, जब वो एक थी MCD तब भी नहीं पता होगा, जब तीन हुई तब भी नहीं पता थे, क्योंकि दिल्ली का मेयर एक टिटुलर पोस्ट है, उसकी कोई वैल्यू नहीं है। तो ये लड़ाई हो क्यों रही है, उसका जिक्र थोड़ा मनोज जी ने किया और उसको मैं जरा सा थोड़ा और विस्तार से एक्सप्लेन कर देता हूं। असली अधिकार क्षेत्र दिल्ली में स्टैंडिंग कमेटी के पास होता है, जो फाइनेंशियल पावर, सारी लड़ाई फाइनेंस की होती है, पैसे की लड़ाई है हर जगह, चाहे राजनीति में कोई भी आप सिस्टम उठा लीजिए। वर्क एलोकेशन और फाइनेंशियल अथॉरिटी एग्जीक्यूशन की स्टैंडिंग कमेटी के पास होती है। स्टैंडिंग कमेटी कैसे बनती है? दिल्ली के अंदर बारह जोन्स हैं, बारह जोन से एक एक सदस्य को नॉमिनेट किया जाता है और छह सदस्यों को स्टैंडिंग कमेटी के काउंसलर्स आपस में मिलकर सेलेक्ट करते हैं। इन जोन्स का जो नॉमिनेशन आता है उसमें ये जो एल्डरमैन का आप जिक्र कर रहे हैं उनकी भूमिका अहम है। और अगर आप चुनाव के नतीजों को गौर से देखें तो बारह में से नौ जोन्स में आम आदमी पार्टी ने अच्छा किया है। तीन जोन ऐसे हैं जिसमें मामला बहुत नजदीकी है, जहां यानी कि एमएलए जो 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 काउंसलर्स बीजेपी के और आम आदमी पार्टी के हैं उनके गैप ज्यादा नहीं है। और आप अगर गौर करें वो जो दस नॉमिनेशंस हुए हैं वो ज्यादातर उन जोन से हुए हैं जहां वो गैप कम है। और ये इसलिए किया गया है क्योंकि जब वो वक्त आएगा जब उस आदमी को नॉमिनेट किया जाएगा स्टैंडिंग कमेटी के लिए, उसमें बीजेपी का पलड़ा भी भारी रहे, और इसीलिए ये सारी लड़ाई हो रही है। और कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी इस बात को जानती है कि स्टैंडिंग कमेटी के चुनाव में उन नॉमिनेटेड मेंबर्स का क्रिटिकल रोल होगा। मनोज जी ने जिक्र किया, जो वार्ड समितिज हैं उनका अधिकार क्षेत्र होता है उनको वहां पहुंचाने का। सवाल यह है कि इस वक्त जिनके साथ मजाक हुआ है वो है दिल्ली के वोटर। वो तमाशबीन की तरह साइड में खड़े हो गए, तमाशा देख रहे हैं कि इन लोगों को हमने भेजा था काउंसिल के अंदर और इस शहर को चलाने की का अधिकार दिया था, आपस में जूता लात मारपीट लड़ाई झगड़ा हो रहा है। एक ऐसी पोस्ट के लिए प्रत्यक्ष रूप से जिसका कोई अधिकार नहीं है, लेकिन बिहाइंड द सीन वो सारी लड़ाई स्टैंडिंग कमेटी के कंट्रोल के लिए है जो इनके पास फाइनेंशियल अधिकार है। एक बात खाली और ऐड करूंगा आशु, एक हिस्टोरिकल अपॉर्चुनिटी थी दिल्ली के स्ट्रक्चर को फंडामेंटली ऑल्टर करने के लिए जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में गया। और मेरा ये मानना है, दो वरिष्ठ अधिवक्ता हमारे साथ हैं, वो मुझसे ज्यादा जानते हैं, दिल्ली के स्ट्रक्चर में जो खिचड़ी मची हुई है उसमें ये लड़ाई हमेशा चलती रहेगी कि किसका अधिकार क्षेत्र है और किसका नहीं है। मनोज जी ने बताया, उन्होंने स्टेट वर्ड को रीडिफाइन कर दिया है जिसमें अधिकार एलजी को ज्यादा दे दिए गए हैं, लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट में ये मसला गया था उस वक्त इसको सेटल कर देना चाहिए था। जब तक दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा नहीं मिलेगा, और अगर पुलिस का मसला है तो उसको मेट्रोपॉलिटन पुलिस का क्रिएट करके अलग दर्जा दे दीजिए सिक्योरिटी के नाम पे, लेकिन अगर जब तक आप ये फुल पावर नहीं देंगे तब तक ये लड़ाइयां इस तरीके की बेकार की होती रहेंगी। और ये दिल्ली की जनता के लिए छल कपट है, क्योंकि उनका इसमें कोई फायदा नहीं हो रहा है, कोई उनका उनकी जीवन में सुधार नहीं आ रहा और कोई उनकी जीवन की लाइफ में परिवर्तन नहीं आ रहा, केवल राजनीति हो रही है और आपस में मारपीट हो रही है।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।